नमस्कार, vision IAS के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें और इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं इस अंक की हेडलाइंस पर। कृषि मंत्रालय ने खाद्य तेलों में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के लिए खरीफ रणनीति 2021 तैयार की। भारतीय वैज्ञानिकों ने प्लाज्मा में एक जटिल घटना ऋणात्मक एक ध्रुवीय विभव यानी नेगेटिव मोनोपोलर पोटेंशियल का रहस्योद्घाटन किया है। श्रीलंका की संसद ने चीनी पत्तन शहर विधेयक को स्वीकृति प्रदान की। विश्व मधुमक्खी दिवस के अवसर पर कृषि मंत्री ने शहद परीक्षण प्रयोगशाला का शुभारंभ किया और ब्लैक फंगस की रोकथाम के लिए केंद्र ने इस रोग को महामारी अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे के तहत अधिसूचित किया है। आइए अब विस्तार से खबरों पर चर्चा करते हैं। सबसे पहली खबर कृषि क्षेत्र से। कृषि मंत्रालय ने खाद्य तेलों में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के लिए खरीफ रणनीति 2021 तैयार की है। ये किसानों के लिए उच्च उपज देने वाली किस्मों, जिसमें कि सोयाबीन और मूंगफली पर विशेष ध्यान दिया गया है, इसकी मुफ्त उपलब्धता को प्राथमिकता प्रदान करेगी। ये तिलहन के अंतर्गत अतिरिक्त छह दशमलव तीन सात लाख हेक्टेयर क्षेत्र शामिल करेगी। इससे देश में तिलहन और खाद्य तेल के उत्पादन को बढ़ाने में सहायता प्राप्त होगी। आपको बता दें कि भारत तिलहन उत्पादक और खाद्य तेलों के आयातकों में से एक है। भारत की वनस्पति तेल अर्थव्यवस्था संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन और ब्राजील के बाद विश्व की चौथी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। भारत में शीर्ष तिलहन उत्पादक राज्य हैं मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश। भारत में उत्पादित मुख्य तिलहन सोयाबीन, मूंगफली, तोरिया और सरसों, अरंडी, तिल, सूरजमुखी और अलसी हैं। पाम तेल की अधिकांश मांग इंडोनेशिया और मलेशिया के आयात के जरिए पूरी की जाती है। भारत में तिलहन के लिए सरकार ने कई पहलें आरंभ की हैं, जैसे राष्ट्रीय तिलहन और ऑयल पाम मिशन, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के तहत पाम ऑयल क्षेत्र का विस्तार, तिलहन फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य में वृद्धि, तिलहन के लिए बफर स्टॉक का निर्माण, पीली क्रांति तथा तिलहन, दलहन, पाम ऑयल और मक्का पर एकीकृत योजना। आपको बता दें कि दलहन में तूर, मूंग और उड़द के उत्पादन में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के लिए कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने एक विशेष खरीफ रणनीति तैयार की है। इसे आगामी खरीफ 2021 सत्र में कार्यान्वित किया जाएगा। अगली खबर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से संबंधित है। भारतीय वैज्ञानिकों ने प्लाज्मा में एक जटिल घटना ऋणात्मक एक ध्रुवीय विभव यानी नेगेटिव मोनोपोलर पोटेंशियल का रहस्योद्घाटन किया है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग भारत सरकार के एक स्वायत्त संस्थान भारतीय भूचुंबकत्व संस्थान के वैज्ञानिकों के एक समूह ने एक सिद्धांत विकसित किया है। ये सिद्धांत पृथ्वी के मैग्नेटोस्फेयर और सैद्धांतिक भविष्यवाणियों का अध्ययन करने के लिए नासा के रोबोटिक अंतरिक्ष अभियान मैग्नेटोस्फेरिक मल्टी स्केल मिशन के द्वारा दर्ज निरीक्षणों के बीच अंतर को लेकर प्रत्येक अनिश्चितता को पूर्णतः हल करता है।
Magnetospheric multi scale mission NASA का रोबोटिक अंतरिक्ष मिशन है। ये चुंबकीय पुनः संयोजन की जांच करता है। सूर्य और पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र किस प्रकार संयोजित और विसंयोजित होते हैं तथा विस्फोटक के रूप में ऊर्जा को एक से दूसरे में कैसे स्थानांतरित करते हैं। वर्ष 2017 में मैग्नेटोस्फेरिक मल्टी स्केल मिशन ने ऋणात्मक एक ध्रुवीय विभव दर्ज किया था, यानी विद्युत क्षेत्रीय क्षमताएं जिन्हें एकल उभार की तरंगनुमा संरचनाओं के रूप में देखा जा सकता है। हालांकि उपलब्ध सिद्धांतों में से कोई भी इन संरचनाओं की विशेषताओं की व्याख्या नहीं कर सका। नया सिद्धांत इन संरचनाओं की उत्पत्ति पर प्रकाश डालता है, जिससे उस रहस्य का पता चलता है जो प्लाज्मा परिवहन और प्लाज्मा के तापन के लिए उत्तरदायी होता है। भारतीय वैज्ञानिकों ने बर्नस्टीन ग्रीन क्रस्कल नामक विशेष प्रकार की तरंगों के सृजन के लिए आयनों और इलेक्ट्रॉनों के बीच तापमान अनुपात में ऊपरी सीमा की उपस्थिति को पूर्णतया खारिज कर दिया है। बर्नस्टीन ग्रीन क्रस्कल तरंगें एक संगठन रहित प्लाज्मा में अरैखिक विद्युत स्थैतिक तरंगें होती हैं। आइए अब जानते हैं इस सिद्धांत के महत्व को। ये सिद्धांत मैग्नेटोस्फीयर में होने वाली सूर्य पृथ्वी की अंतःक्रिया की जटिल प्रकृति को समझने में मदद करेगा। साथ ही ये सिद्धांत आयन छिद्र संरचनाओं के रहस्यों को सुलझा सकता है। दरअसल आयन छिद्र संरचनाएं एक स्थानीयकृत प्लाज्मा क्षेत्र होता है जहां आयन घनत्व आसपास के प्लाज्मा से कम होता है। प्लाज्मा ठोस, द्रव और गैस के बाद पदार्थ की चौथी अवस्था है। गैस को गर्म करने पर प्लाज्मा निर्मित होता है। ये धनात्मक आवेशित कणों और ऋणात्मक आवेशित कणों का मिश्रण होता है। धनात्मक आवेशित कणों को आयन और ऋणात्मक आवेशित कणों को इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। क्योंकि ब्रह्मांड का अधिकांश भाग प्लाज्मा से निर्मित है, इसीलिए इसके व्यवहार और गुण कई विषयों में वैज्ञानिकों के लिए गहन रुचि रखते हैं। महत्वपूर्ण रूप से व्यवहारिक संलयन ऊर्जा के लक्ष्य के लिए आवश्यक तापमान पर सभी पदार्थ प्लाज्मा के रूप में होते हैं। अगली खबर पड़ोसी देश श्रीलंका से। श्रीलंका की संसद ने चीनी पत्तन शहर विधेयक को मंजूरी प्रदान की है। श्रीलंका के उच्चतम न्यायालय द्वारा विधेयक को संविधान के अनुरूप बनाने के लिए सुझाए गए संशोधनों को शामिल करने के साथ इसकी संसद ने चीन समर्थित कोलंबो पत्तन शहर को शासित करने वाले कानूनों पर विधेयक पारित किया है। आइए अब आपको बताते हैं हिंद महासागर क्षेत्र पर इसके भू राजनीतिक प्रभाव। हिंद महासागर भारत के प्रभाव का प्राकृतिक क्षेत्र है। साथ ही इस क्षेत्र में भारत और इसके पड़ोसी लघु द्वीपीय राष्ट्रों पर सुरक्षा परिणाम भारत के लिए अन्य की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण है। इसे छोटे राष्ट्रों को उपनिवेश बनाने के लिए चीनी ऋण जाल कूटनीति का हिस्सा माना जाता है। उदाहरण के लिए इससे पहले श्रीलंका को अपना हम्बनटोटा बंदरगाह चीन को निन्यानवे वर्ष की लीज पर देने के लिए बाध्य होना पड़ा था। श्रीलंका के ईस्ट कंटेनर टर्मिनल ईसीटी में सत्तर प्रतिशत से अधिक ट्रांसशिपमेंट व्यवसाय भारत से जुड़ा हुआ है। ईसीटी कोलंबो बंदरगाह शहर से लगभग तीन किलोमीटर दूर है। आपको बता दें कि श्रीलंका का ये कदम सागर जैसे प्रयासों के माध्यम से एक सुरक्षित, संरक्षित और स्थिर हिंद महासागर क्षेत्र के निर्माण की दिशा में भारत के प्रयासों को गंभीर रूप से प्रभावित कर सकता है। भारत सरकार द्वारा सागर क्षेत्र में सभी की सुरक्षा और विकास पहल को वर्ष 2015 में आरंभ किया गया था। आइए अब आपको बताते हैं चीन द्वारा भारत को घेरने के प्रयासों के बारे में। हाल ही में चीन ने तिब्बत में यारलुंग जांगबो ग्रैंड कैनियन से होते हुए एक प्रमुख राजमार्ग का निर्माण किया है। इसे ब्रह्मपुत्र नदी पर विश्व के सबसे गहरे कैनियन के रूप में भी जाना जाता है। ये अरुणाचल प्रदेश सीमा के पास है। ये वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी पर अवसंरचनाओं के माध्यम से भारत को घेरने के लिए चीन के सामरिक हितों के अनुरूप है। आपको बता दें कि चीन श्रीलंका के माध्यम से हिंद महासागर क्षेत्र और चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे के माध्यम से पश्चिमी सीमा को घेरने के लिए अन्य सामरिक पहलों को क्रियान्वित कर रहा है। अगली खबर खाद्य एवं प्रसंस्करण क्षेत्र से। विश्व मधुमक्खी दिवस के अवसर पर कृषि मंत्री ने शहद परीक्षण प्रयोगशाला का शुभारंभ किया। कृषि मंत्री ने भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान आईएआरआई पूसा नई दिल्ली में एक शहद परीक्षण प्रयोगशाला स्थापित करने की परियोजना शुभारंभ की है। मधुमक्खियों को पॉलिनेशन यानी परागण के लिए बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। ये फूलों के पौधों की कई प्रजातियों के बीच पराग को स्थानांतरित करके पौधों को जीवित रखने और उनके पुनर्उत्पादन में सहायता करती हैं। वे छत्तों में रहती हैं और सदस्यों को कार्यों के आधार पर तीन प्रकार में बांटती हैं: रानी मक्खी, श्रमिक और ड्रोन यानी नर मधुमक्खी। परागण के अलावा वे शहद और मधु मोम का उत्पादन करती हैं, जिनका सामान्य तौर पर खाद्य पूरक, रोगों के उपचार या सौंदर्य प्रसाधन, साबुन आदि में उपयोग किया जाता है। शहद और मधुमोम के निष्कर्षण को मधुमक्खी पालन के रूप में जाना जाता है। हाल के दिनों में भूमि उपयोग में परिवर्तन, कीटनाशकों, गहन कृषि और जलवायु परिवर्तन के कारण मधुमक्खियों की कई प्रजातियां खतरे में हैं। इसके लिए कई सरकारी प्रयास किए गए हैं, जैसे राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन और शहद मिशन। ये मिशन वर्ष 2020 में आरंभ किया गया था। ये राष्ट्रीय मधुमक्खी बोर्ड के तहत एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। इसका उद्देश्य वैज्ञानिक मधुमक्खी पालन का समग्र प्रचार और विकास करना है। दूसरा है मधु क्रांति पोर्टल यानी मीठी क्रांति के लिए एक पोर्टल शुरू किया गया है। ये पोर्टल डिजिटल प्लेटफॉर्म पर शहद और अन्य मधुमक्खी उत्पादों के ट्रेसेबिलिटी स्रोत को प्राप्त करने के लिए ऑनलाइन पंजीकरण के लिए विकसित किया गया है। खादी और ग्रामोद्योग समिति केवीआईसी के प्रयासों से मधुमक्खी पालकों के किसान उत्पादक संगठनों का गठन किया गया है। अगली खबर ब्लैक फंगस से संबंधित है। ब्लैक फंगस की रोकथाम के लिए केंद्र ने इस रोग को महामारी अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे के तहत अधिसूचित किया है। केंद्र की इस अधिसूचना के जरिए राज्यों के लिए संदिग्ध और पुष्ट दोनों प्रकार के मामलों को एकीकृत रोग निगरानी कार्यक्रम आईडीएसपी के तहत रिपोर्ट करना अनिवार्य हो जाएगा। म्यूकोरमाइकोसिस में वायु में उपस्थित फंगल रोगाणुओं के श्वास लेने के दौरान अंदर जाने से साइनस या फेफड़े प्रभावित होते हैं। आमतौर पर इस संक्रमण की घटनाओं को अनियंत्रित मधुमेह के रोगियों में सूचित किया गया था। हालांकि अभी आए एक घटनाक्रम में चिकित्सकों का ये भी मानना है कि कोविड 19 रोगियों में व्हाइट फंगस ब्लैक फंगस से ज्यादा खतरनाक है। व्हाइट फंगस बिहार में रिपोर्ट किया गया था। ये संक्रमण कम रोग प्रतिरोधक क्षमता के कारण हो सकता है या यदि लोग ऐसे पदार्थों जैसे जल आदि के संपर्क में आते हैं जिनमें फंगस उपस्थित हो तो वहां से भी ये हो सकता है। फेफड़ों के साथ साथ ये शरीर के अन्य हिस्सों को भी प्रभावित कर सकता है, जिनमें नाखून, त्वचा, उदर, वृक्क, मस्तिष्क, निजी अंग और मुख आदि शामिल हैं। फंगस यानी कवक ये यूकैरियोटिक जीव जगत के अंतर्गत आते हैं और परपोषी होते हैं। ये अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते हैं। फंगस लैंगिक और अलैंगिक दोनों प्रकार से प्रजनन करते हैं। फंगस एकल कोशिकीय या बहुकोशिकीय हो सकते हैं। इन्हें यीस्ट कहा जाता है, जबकि अन्य दोनों के बीच एकांतरिक होते रहते हैं। इनकी कोशिका भित्ति काइटिन से बनी होती है, जबकि पौधों की कोशिका भित्ति सेल्यूलोज की बनी होती है। लाइकेन एक फंगस और एकल कोशिकीय शैवाल की एक या अधिक प्रजातियों या साइनोबैक्टीरिया के बीच सहजीविता के रूप में होते हैं। आइए अब नजर डालते हैं कुछ संक्षिप्त किंतु महत्वपूर्ण खबरों पर। राष्ट्रीय बालक अधिकार संरक्षण आयोग एनसीपीसीआर। एनसीपीसीआर ने कहा है कि केंद्र और राज्यों को बच्चों एवं नवजात शिशुओं की सुरक्षा के लिए अपनी तैयारियां तेज करनी चाहिए। एनसीपीसीआर महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत बालक अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम 2005 के तहत वर्ष 2007 में स्थापित एक सांविधिक निकाय है। ये सुनिश्चित करता है कि सभी कानून, नीतियां, कार्यक्रम और प्रशासनिक तंत्र भारत के संविधान में निहित बालकों के अधिकार के दृष्टिकोण और बाल अधिकारों पर संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन के अनुरूप हो। भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार एनएआई हाल ही में केंद्र ने सूचित किया है कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के अंतर्गत राष्ट्रीय अभिलेखागार के भवन में कोई परिवर्तन प्रस्तावित नहीं है। साथ ही किसी भी रिकॉर्ड में हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा। नेशनल आर्काइव्स ऑफ इंडिया की स्थापना वर्ष अठारह सौ इक्यानवे में कलकत्ता में इंपीरियल रिकॉर्ड विभाग के रूप में की गई थी। ये दक्षिण एशिया में सबसे बड़ा अभिलेखीय निक्षेपागार है। इसमें अभिलेखों जैसे सार्वजनिक रिकॉर्ड, निजी कागजात, प्राच्य रिकॉर्ड, कार्टोग्राफी रिकॉर्ड और माइक्रोफिल्म का विशाल संग्रह है। ये संस्कृति मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। इसका एक क्षेत्रीय कार्यालय भोपाल में स्थित है और तीन अभिलेख केंद्र भुवनेश्वर, जयपुर और पुडुचेरी में है।
शांग्रीला डायलॉग रद्द। ये एक अंतर सरकारी सुरक्षा मंच है। इसका आयोजन प्रतिवर्ष किया जाता है। एक स्वतंत्र think tank International Institute for Strategic Studies IISS द्वारा वर्ष 2002 में पहला शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था। इसमें 28 एशिया प्रशांत देशों के रक्षा मंत्री, मंत्रालयों के स्थायी प्रमुख और सैन्य प्रमुख परस्पर विश्वास निर्माण और व्यवहारिक सहयोग को बढ़ावा देने के लिए भाग लेते हैं। ये क्षेत्र में रक्षा और सुरक्षा समूहों में सबसे महत्वपूर्ण नीति निर्माताओं के बीच समुदाय की भावना जागृत करता है। भारत ओमान संबंध। हाल ही में भारत और ओमान ने सैन्य सहयोग और समुद्री मुद्दे पर समझौता ज्ञापनों का नवीनीकरण किया है। ओमान खाड़ी क्षेत्र में भारत का एक रणनीतिक साझेदार है। ये सबसे सुदृढ़ रक्षा और सुरक्षा सहयोग तंत्र के साथ भारत की पश्चिम एशिया नीति का एक महत्वपूर्ण स्तंभ है। उदाहरण के लिए ये एकमात्र राष्ट्र है जिसके साथ तीनों सेनाओं द्वारा नियमित सैन्य अभ्यास किया जाता है। उदाहरण के लिए दोनों देशों की नौसेना द्वारा नसीम अल बहर, थल सेना स्तर पर अल नजाह और वायुसेना के बीच ईस्टर्न ब्रिज। ओमान में भारतीय प्रवासी समुदाय की उपस्थिति के साथ नियमित संस्थागत और सांस्कृतिक अंतर्क्रिया संपन्न होती है। डीप फेक की पहचान करने के लिए फेक बस्टर। आईआईटी रोपड़ ने मोनाश विश्वविद्यालय ऑस्ट्रेलिया के साथ मिलकर फेक बस्टर नाम का डिटेक्टर विकसित किया है, जो वर्चुअल कॉन्फ्रेंस के लिए डीप फेक की पहचान करने वाला एक उपकरण है। डीप फेक, जिसमें डीप लर्निंग और फेक से मतलब है नकली वीडियो, ऑडियो और अन्य डिजिटल रूप से परिवर्तित मीडिया द्वारा किसी और के रूप में प्रस्तुत होना या असत्य जानकारी फैलाना। ये व्यक्तिगत, सामाजिक और राज्य स्तर पर कई खतरे उत्पन्न कर सकता है। सिक बिल्डिंग सिंड्रोम यानी एसबीएस। एसबीएस एक ऐसी स्थिति है जिसमें भवन में रहने वाले लोग गंभीर स्वास्थ्य और कंफर्ट प्रभावों का अनुभव करते हैं, जो एक इमारत में व्यतीत किए गए समय से संबंधित प्रतीत होते हैं। हालाँकि किसी विशिष्ट बीमारी या कारण की पहचान नहीं की जा सकी है। भारत की नई इमारतों में निम्न स्तरीय भवन निर्माण योजना के कारण पर्याप्त वायु संचार उपलब्ध नहीं होता है। हाल ही में कोविड 19 के प्रसार को रोकने के लिए जारी की गई एक सरकारी परामर्शिका में ये सुझाव दिया गया है कि एरोसोल वायु में 10 मीटर तक दूर जा सकते हैं और इंडोर स्पेस के वायु संचार में सुधार के साथ इन एरोसोल्स के संचरण का खतरा कम हो जाएगा। घोलवड सपोटा चीकू। महाराष्ट्र के पालघर जिले का घोलवड सपोटा चीकू एक भौगोलिक संकेतक प्रमाणित उत्पाद है। हाल ही में इसका यूनाइटेड किंगडम को निर्यात आरंभ किया गया है। आपको बता दें कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशन उन उत्पादों पर प्रयोग किया जाने वाला एक संकेतक है जिनकी एक विशिष्ट भौगोलिक उत्पत्ति होती है और उनमें उस मूल के कारण विशिष्ट गुण या प्रतिष्ठा होती है। एक भौगोलिक संकेतक उन लोगों को सक्षम बनाता है जिनके पास उन तृतीय पक्ष द्वारा इसके उपयोग को रोकने के लिए जीआई का उपयोग करने का अधिकार होता है, जिनके उत्पाद लागू मानकों के अनुरूप नहीं होते हैं।
इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी।
कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। लेकिन तब तक के लिए विजन आईएएस की पूरी टीम आपसे अपील करती है कि दवाई भी और कड़ाई भी के मंत्र को याद रखें।
18 वर्ष से ऊपर आयु के सभी लोग टीका लगवाएं और अपने और अपने परिवार की सुरक्षा सुनिश्चित करें।
लेकिन इसके साथ ही कोविड नियमों का पालन करें, मास्क पहनें, सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और मुंह साफ रखें। और इसके साथ ही विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।